हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं विपिन, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल कंपटीशन यूके पर। देखिए, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि आने वाली बाईस तारीख में आपका ukpsc ने आपका फॉरेस्ट गार्ड का एग्ज़ाम करा कराने की सोच रखी है, ठीक है। आपका एडमिट कार्ड भी जल्दी आपके पास पहुंचने वाले हैं, ठीक है। तो उसी के ध्यान में रखते हुए आज की वीडियो में हम देखने वाले कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो कि एमसीक्यू हैं, एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्योंकि आने वाले एग्ज़ामों में इनकी आवश्यकता पड़ सकती है और पिछले एग्जामों में भी ये काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं और एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट्स भी है फ्रेंड्स, ठीक है। तो वीडियो स्किप मत कीजिएगा, छोटी सी वीडियो है, ठीक है। दस क्वेश्चन है पूरे और हम देखने वाले हैं आज की वीडियो में, ठीक है। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं हम अपने लक्ष्य की ओर, ठीक है। तो इसमें पहला क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं, जिसमें दिया है कि अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय आपका जो भारत का वायसराय था वो कौन था, ठीक है। अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का वायसराय यहाँ पे कौन था, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं ऑप्शन में भी, फर्स्ट है आपका लॉर्ड मेयो, ये नहीं है, ठीक है। लॉर्ड एल्गिन भी नहीं है यहाँ पे। Option number C is the right answer होने वाला है, तो लॉर्ड कैनिंग यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं इसकी थोड़ी डिटेल से बात करूँ, वैसे तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं थोड़ी इसकी पद की बात करूँ कि कब से कब तक रहा है, तो अट्ठारह सौ छप्पन के आसपास ये अपना वायसराय का पद संभालता है और बासठ के आसपास ये होता है, ठीक है। अंतिम गवर्नर जनरल रहा है, ठीक है, भारत का, ठीक है। उसके बाद से ये पद ही समाप्त कर दिया गया था, ठीक है। अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का वायसराय यही रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला प्रथम शासक कौन था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हिस्ट्री से है यह क्वेश्चन आपका। ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला प्रथम शासक कौन सा था? यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, वैसे तीन ही है, चौथा नोट है। आप कमेंट कीजिए आंसर, फिर मैं आपको बता ही रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें मोहम्मद बिन तुगलक नहीं है, ठीक है, गयासुद्दीन तुगलक नहीं है। यहाँ पे आपका जो होने वाला है C is the right answer हो जाएगा आपका फिरोज शाह तुगलक, ठीक है। Firoz Shah Tughlaq is the right answer होने वाला है यहाँ से। अगर मैं इसकी भी थोड़ी डिटेल से बात करूँ, देखिए वैसे तो इन चीज़ों की बात जो है डिटेल से की जाती है जब इनके बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पे एमसीक्यू है तो यहाँ पे सिर्फ हमें आंसर से मतलब है और किसी चीज़ से नहीं, लेकिन फिर भी थोड़े सामान्य ज्ञान के लिए तेरह सौ इक्यावन के आसपास ये गद्दी पर बैठता है और तेरह सौ अट्ठासी तक इसका कार्यकाल रहता है, ठीक है। ये एकमात्र ऐसा शासक था जिसने हिंदुओं पर जजिया कर लगाया, ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया, ठीक है। हिंदुओं को एक नाम से ही बुलाता था जिसे जिम्मी कहते हैं, जिम्मी, ठीक है, जिम्मी कह के बुलाता था हिंदुओं को। चलिए थोड़ा आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन है, पांचवी बौद्ध संगति किसके शासनकाल में हुई? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ से। पांचवी बौद्ध संगति किसके शासनकाल में हुई, ठीक है, यह पांचवी पूछा गया है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देख पा रहे हैं, अशोक है, हर्षवर्धन है, अजातशत्रु है और कनिष्ठ है, ठीक है। तो आंसर कमेंट कीजिए, फिर मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो अगर मैं इसकी डिटेल से बात करूँ थोड़ी सी, तो यहाँ पे जो आंसर आने वाला है वो है हर्षवर्धन, ठीक है। हर्षवर्धन के शासनकाल में पांचवी बौद्ध संगति हुई थी। आप इसे ट्रिक से भी याद रख सकते हैं, ए के ए के एच, ठीक है, जो कि बाद में हर्षवर्धन है उसके शासनकाल में ये होती है। चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं और वीडियो को लाइक करते रहिए, ठीक है। चैनल सब्सक्राइब कर दिए अगर चैनल पर नहीं हो तो, ताकि आपको ऐसी ऐसी नोटिफिकेशन डेली मिलती रहे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका जो आपका संवैधानिक निकाय है, ठीक है, संवैधानिक निर्वाचन आयोग वो किस उसमें है, ठीक है, किस आर्टिकल में है, निर्वाचन आयोग किस अनुच्छेद में दिया गया है, आर्टिकल में दिया गया है। तो आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं नीचे, आप हमें आंसर कमेंट कीजिए, ठीक है। आर्टिकल है आपका एक सौ अठासी है, दो सौ पच्चीस है, तीन सौ चौबीस है और तीन सौ पच्चीस है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम आप आंसर करेंगे तो किसको करेंगे, ठीक है। चलिए बताइए ज़रा। हाँ ठीक है, तो यहाँ पे जो आंसर रहने वाला है option number C is the right answer, अनुच्छेद 324 इसका जो आंसर है, ठीक है, ये बताया गया है, ठीक है। निर्वाचन आयोग, देखिए अगर इसकी थोड़ी बात करूँ कि जो आपका निर्वाचन आयोग होता है ये किसके अंदर है, संवैधानिक निकाय है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। पहली बात तो ये है, अगर मैं इसकी स्थापना की बात करूँ, ठीक है, तो 25 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है, और उसी दिन को हम क्या कहते हैं, मतदाता दिवस के रूप में ही मनाते हैं। थोड़ा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है आपका जो सोमेश्वर मंदिर है वह किस जिले में है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, उत्तराखंड से क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। वैसे तो सारे उत्तराखंड के ही हैं, उत्तराखंड क्योंकि ukpsc के एग्जाम से रिलेटेड बात कर रहे हैं हम, तो सारा उत्तराखंड से ही आना है। तो ये कुछ हिस्ट्री से थे और कुछ आपके polity से थे, ठीक है। तो ये उत्तराखंड का क्वेश्चन है कि जो आपका सोमेश्वर मंदिर है वह किस जिले में है, ठीक है, सोमेश्वर मंदिर किस जिले में है, तो कमेंट कीजिए आंसर प्लीज़ फटाफट। रुद्रप्रयाग, चमोली, देहरादून, अल्मोड़ा। हाँ ठीक है, वेरी वेरी गुड। देखिए जो आपका ये सोमेश्वर मंदिर है ये आपका option number D is the right answer, Almora के अंदर पड़ेगा आपका, ठीक है, अल्मोड़ा के अंदर। अगर मैं थोड़ी इसकी हिस्ट्री बात करूँ तो चंद वंशों में जो राजा थे, प्रथम राजा थे, या ये कह सकता हूँ कि जिसने चंद वंश की स्थापना की थी, सोमचंद के द्वारा 700 एडी में यहाँ पे इसका निर्माण कराया गया था, ठीक है। और इम्पोर्टेंट बात यह है कि इसकी जो पूजा है, सोमेश्वर मंदिर की जो पूजा है वो काशी विश्वनाथ की पूजा के समान मानी जाती है यहाँ से, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये बात है, ठीक है। वैसे इसकी बात सारी डिटेल से होगी जब इसके बारे में हम पढ़ेंगे, तो इसको यहीं पर रोक कर थोड़ा आगे बढ़ता हूँ मैं। छठा क्वेश्चन है आपका, उत्तराखंड के किस जिले में मंडुए का उत्पादन नहीं होता? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, फसल उत्पादन से। देखिए लास्ट वीडियो में मैंने आपको फसल उत्पादन की वीडियो मैंने आपको डाल दी है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा उसका, ठीक है, आप वहां से जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं, सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। तो आप मुझे आंसर कमेंट कीजिएगा।
कि किस उत्तराखंड के किस ज़िले में मंडुए का उत्पादन नहीं होता है, ठीक है। तो पिथौरागढ़ है, हरिद्वार है, उत्तरकाशी है, रुद्रप्रयाग है। फटाफट कमेंट कीजिए प्लीज़। तो यहाँ पे जो आंसर रहने वाला है ये ऑप्शन नंबर बी यानी कि सेकंड हरिद्वार, ठीक है। हरिद्वार और एक ज़िला और है आपका उधम सिंह नगर, इन दोनों ज़िलों को छोड़कर बाकी उत्तराखंड के सभी ज़िलों में मंडुए का उत्पादन होता है, ठीक है। सिर्फ दो ही ज़िले ऐसे हैं जिनमें मंडुए का उत्पादन नहीं होता है उत्तराखंड में, ठीक है। चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। कार्बेट राष्ट्रीय पार्क पर डाक टिकट कब जारी हुआ? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कॉर्बेट राष्ट्रीय पार्क पर डाक टिकट जारी कब हुआ था? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, उन्नीस सौ बयासी है, चौरासी है, छियासी है और अठासी है, ठीक है। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए इसका जो आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर सी यानी कि थर्ड, उन्नीस सौ छियासी is the right answer है, ठीक है। छियासी में कॉर्बेट राष्ट्रीय पार्क पर डाक टिकट जारी हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ से कि जो आपकी आठवां क्वेश्चन है कि कुमाऊं की सबसे पवित्र नदी कौन सी है, ठीक है। कुमाऊं की सबसे पवित्र नदी कौन सी है? तो यहाँ चार ऑप्शंस दिए गए हैं आपको, रतिया नदी, सरयू नदी, गौरी नदी, गौरी गंगा और पनार नदी, ठीक है। तो आंसर कमेंट कीजिएगा प्लीज़, और आपको आंसर दिख भी रहा होगा, साफ साफ अंकों में लिखा हुआ है, शब्दों में लिखा हुआ है, ठीक है। तो सेकंड आंसर सरयू नदी, वेरी वेरी कॉमन आंसर है और इम्पोर्टेंट भी है, ठीक है, क्योंकि सरयू नदी इज़ द कुमाऊं की बेस्ट पवित्र नदी है, ठीक है। देखिए काली की सबसे बड़ी सहायक नदी भी इसे ही माना जाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कुमाऊं की सबसे पवित्र नदी है, ये आप देख ही रहे हैं, ठीक है। उससे उसके बाद जो बात आती है इसकी लंबाई की बात आती है कि ये कितने किलोमीटर तक बहती है, ठीक है, स्वतंत्र, ठीक है। तो 146 किलोमीटर के आसपास ये खुद से बहती है, उसके बाद ये उसमें काली नदी में आकर मिल जाती है, ठीक है। चलिए थोड़ा आगे बढ़ता हूँ मैं, और नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि राज्य खनन नीति कब लागू हुई, ठीक है। तो 2000, 2005, 2003 और 2001, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से आपका हो चुका है, ठीक है। तो उसका जो आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर फोर, लास्ट 2001, ठीक है। 2001 में राज्य खनन नीति लागू हुई थी, ठीक है। अगर थोड़ी इसकी और डेट की बात करूँ तो 4 अप्रैल 2001 से ये लागू हुआ था, ठीक है। और अंतिम क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। अंतिम जो क्वेश्चन है आपका, गोविंद राष्ट्रीय उद्यान अवस्थित है या स्थित है कहाँ पर, यानी कि जिला पूछा है कि किस जिले में है। चमोली है, देहरादून है, उत्तरकाशी है और आपका टिहरी है, ठीक है। चार ऑप्शन आपके सामने में है, आप कमेंट कीजिए गोविंद राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में है, ठीक है। चमोली, देहरादून, उत्तरकाशी, या टिहरी, ठीक है। तो यहाँ पे जो answer रहने वाला है वो है आपका उत्तरकाशी, C is the right answer. उत्तरकाशी में ये अवस्थित है, ठीक, गोविंद राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। अगर मैं इसकी थोड़ी सी डिटेल की बात करूँ कि इसकी स्थापना या क्षेत्रफल कितना है, तो इसकी उन्नीस सौ अट्ठासी में इसकी स्थापना हुई, सॉरी अस्सी में, उन्नीस सौ अस्सी में इसकी स्थापना हुई और चार सौ बहत्तर किलोमीटर इसके आस स्क्वायर में इसका जो क्षेत्रफल है लगभग, ठीक है। और इसका संचालन जो करता है वो राजाजी नेशनल पार्क करता है, जो कि देहरादून के अंदर है, ठीक है। तो ये जो थे आपके दस M C question very very important थे एग्जाम के लिए, ठीक है। डाउट्स क्लियर हो चुके हैं होंगे आपके, नहीं हुए तो प्लीज़ वीडियो को रिव्यूज़ कीजिए, ठीक है। और वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और फ्रेंड्स चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।